Team India West Indies के बारबाडोस से सीधे दिल्ली आज लौटी है। फिलहाल टीम आईटीसी मौर्या होटल में रुकी हुई है, जहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। वहां पर भी, उस होटल के बाहर भी बड़ी तादाद में फैंस जो है वो मौजूद थे। और ये वो तस्वीरें Suryakumar यादव की, जो अपने आप को रोक नहीं पाए जब ढोल नगाड़े उन्होंने सुने, और एक बेहतरीन कैच जो उनका शायद कभी भी उनके फैंस भूल नहीं पाएंगे, जिसका बहुत बड़ा योगदान रहा इस जीत में। तो सूर्या को हम देख रहे हैं यहाँ पर अपनी भावनाएं जाहिर करते हुए, जब ढोल बजे तो सूर्या भी यहाँ पर खुद को डांस करने से रोक नहीं पाए। और कुछ ही देर में विश्व विजेता टीम जो है वो सभी सदस्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। दिल्ली में एक औपचारिक मुलाकात जो है वो उनकी होगी और इसके बाद पूरी टीम दिल्ली से मुंबई रवाना हो जाएगी, जहां पर आज शाम 5 बजे एक बड़े जश्न की जोरदार तैयारियां की गई हैं। मुंबई के मरीन ड्राइव से वानखेड़े स्टेडियम तक एक विक्ट्री परेड जो है वो निकाली जाएगी, विजय जुलूस निकाला जाएगा। वर्ल्ड चैंपियन team india के सभी खिलाड़ी और टीम के बाकी सदस्य जश्न में मौजूद रहेंगे। तो दिल्ली में स्वागत हुआ है राजधानी में, और उसके बाद अब तैयारी है मुंबई में स्वागत की। तो ये होटल पहुंचने के बाद आप देख रहे हैं टीम के खिलाड़ी जो है वो पहुंचे हैं। Rohit Sharma यहाँ पर लगातार कप हाथ में लिए हुए नजर आ रहे थे। फैंस के लिए वो कप को बार बार ऊंचा भी कर रहे थे ताकि फैंस देख पाएं। Virat Kohli, फाइनल जो मैच था, जो फाइनल मुकाबला था, उस दिन Virat Kohli का जो योगदान है वो इतना बेहतरीन था कि, और उन्होंने अपना उसी दिन T20 world cup से रिटायरमेंट का ऐलान भी कर दिया। उन्होंने इस फॉर्मेट से अब रिटायरमेंट ले लिया। वो आखिरी मैच था Rohit Sharma का और Virat Kohli का, और उसके बाद रविंद्र जडेजा ने भी रिटायरमेंट का ऐलान किया इस फॉर्मेट से। तो ये तस्वीरें आईटीसी मौर्या होटल की, जब खिलाड़ी पहुंचे उनका स्वागत यहाँ पर किया गया। टीम के कोच rahul Dravid. तो सालों का इंतजार यहाँ पर, और हम हमारे दो सहयोगियों के पास यहाँ पर चल रहे हैं। दिल्ली में हमारे साथ शुभांग हैं और मुंबई में हमारे साथ पारस हैं। शुभांग, पहले आपके पास मैं आऊंगी। सुबह जब टीम दिल्ली लौटी तो आप भी साक्षी बने हैं उस लम्हे का, क्या कुछ आप देख रहे थे, कैसा वो माहौल था शुभांग, उसे बयां करें।
बिल्कुल, क्योंकि देखिए बतौर पत्रकार तो मैं इसे कवर कर ही रहा था, लेकिन एज अ फ़ैन भी मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा भारतीय टीम को यहाँ पर देखना जब वो आईटीसी मौर्य होटल के अंदर गए। और देखिए यहाँ पर सुबह से कुछ फैंस मौजूद हैं, बारिश यहाँ पर लगातार थोड़ी थोड़ी धीमी हो रही है, लेकिन उसके बावजूद ऐसे फैंस हैं जिनसे हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन ये अभी तक यहाँ पर मौजूद हैं, चाहे बारिश हो ना हो, ये फ़िलहाल इंतज़ार कर रहे हैं कि कब भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी बाहर निकलेंगे और ये उनसे मिल पाए। एक बार फिर से आपसे बात करते हैं जी, आपका नाम?
सचिन।
सचिन, ये बताइए कि आप, हम देख रहे हैं सुबह से आप यहाँ पर हैं, सुबह 6 बजे से अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं, कब तक इंतज़ार करेंगे?
जब तक हम Team India को एक बार देख ना लें तब तक हम यहाँ पे वेट करने वाले हैं। Hopefully we will get a chance to see them.
अंदर जाने की कोशिश आपने करी क्या?
अंदर जाने की कोशिश तो करी, बट जैसा लाइक होटल की पॉलिसी है अभी तो ऐसा कुछ लाइक ज़बरदस्ती नहीं है। सो पॉलिसी के according we are like waiting outside.
तो कब तक इंतज़ार करने का आपने सोचा जब तक वो?
अभी जैसे कि सुनने में आ रहा है कि वो निकलने वाले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने, सो मे बी उस टाइम पे हमें उनकी एक झलक मिल जाए तो फिर हम जाने की सोच सकते हैं।
बिल्कुल जी, आप बताइए, आप भी तब तक इंतज़ार करेंगे?
सेम।
तभी तक इंतज़ार करेंगे जब तक वो बाहर नहीं निकलते?
हाँ जी, जब तक नहीं देखेंगे मतलब तब तक यहीं पे से हम रहेंगे।
एक खिलाड़ी जिनसे सबसे ज़्यादा मन आपका मिलने का?
Virat Kohli but of course नहीं मिलेंगे, बट चलो बस एक बार दिख जाए वही बहुत बड़ी बात है मेरे लिए तो।
एक झलक ही फैंस के लिए यहाँ पर बहुत है। और देखिए यहाँ पर जो भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी है उनके बाहर आने का इंतज़ार ज़रूर फैंस कर रहे हैं, हम कर रहे हैं। ऐसे में समय जो था निर्धारित वो 9 बजे का था, लेकिन हमने देखा कि भारतीय क्रिकेट फैंस यहाँ पर थोड़ा लेट पहुँचे थे, तो उन्हें थोड़ा समय दिया जाएगा। 10 बजे से लेकर के 12 बजे तक ये एक फंक्शन वहाँ पर रहेगा। प्रधानमंत्री से वो मिलेंगे, उन्हें सम्मानित करेंगे प्रधानमंत्री, और उसके बाद वो वहाँ से निकलकर वापस आईटीसी मौर्य आएंगे, अपना सामान लेंगे और उसके बाद 12:30 बजे वो यहाँ से निकल जाएंगे, एयरपोर्ट के लिए रवाना होंगे, क्योंकि 2 बजे की उनकी फ़्लाइट है बताया जा रहा है। तो ऐसे में उन्हें आज मुंबई भी पहुंचना है। काफ़ी लंबा दिन उनका रहेगा ऐसे में, लेकिन क्योंकि थकावट इसलिए नहीं होगी क्योंकि फैंस ऐसे हैं जो उन्हें लगातार चीयर कर रहे हैं। जितना बड़ा दिन ये आज भारतीय खिलाड़ियों के लिए है, उतना ही बड़ा दिन आज ये फैंस के लिए भी है, क्योंकि आज उन्हें अपने फेवरेट क्रिकेटर्स से मिलने का मौका मिल सकता है।
कि जब Team India दिल्ली लौटी है, जब वतन लौटी है, तो किस तरह से जो जोश उनका, जो उनकी जो भावनाएं थी वो खुद को रोक नहीं पा रहे थे। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, कप हाथ में लेकर किस तरह से यहाँ पर डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। Rohit Sharma नजर आ रहे हैं, सूर्या नजर आ रहे हैं, सिराज नजर आ रहे हैं यहाँ पर। तो ये तस्वीरें जब ढोल नगाड़ों के साथ खिलाड़ियों का स्वागत किया गया, वो खिलाड़ी जो एक लंबे इंतजार के बाद, लंबी मेहनत के बाद, कड़ी मेहनत के बाद जिनके हाथ में कप आया, Rohit Sharma और Virat Kohli और रविंद्र जडेजा के लिए और खास रहा क्योंकि उन्होंने अपना आखिरी मुकाबला जो है इस फॉर्मेट में वहां पर खेला था।
अरे फैंस बाहर हैं, अरे आओ आओ। जी जी जी।
दूसरे फॉर्मेट में वो ओडीआई में, टेस्ट मैच में वो जारी रखेंगे अपना खेलना, लेकिन T20 इस फॉर्मेट में वो अब खेलते हुए नजर नहीं आएंगे हमें। तो उनके लिए एक भावुक लम्हा था और वो तस्वीरें हम कभी नहीं भूल सकते जब जीते थे साउथ अफ्रीका के खिलाफ और किस तरह से Rohit Sharma जो है वहीं घुटनों के बल गिर गए थे, खुद को वो रोक नहीं पाए थे और सभी खिलाड़ियों की आंखों में आंसू थे और न जाने कितने फैंस जो थे वो सभी उस वक्त भावुक हो गए थे Team India की जीत पर। और ये उस कड़ी मेहनत के बाद की प्रतिक्रियाएं हैं, उसके बाद का जो इमोशन है वो इस तरह से बाहर आ रहा है। जब दिल्ली में स्वागत हुआ खिलाड़ियों का तो डांस करते हुए खिलाड़ी यहाँ पर नजर आए। कुछ ही देर में वो तस्वीरें भी आएंगी जब खिलाड़ी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास पहुंचेंगे।